बयान कल ही क्यों आया? कार्रवाई तो छः महीने, आठ महीने, एक साल से ईडी कर रही है।
कीचड़ उछाल दिया है तो आप तो आप अब आपका अब आपको कपड़े ही साफ करना है।
सबसे पहले महादेव ऐप पर कार्रवाई भूपेश बघेल की सरकार ने ही करना शुरू किया कि ईडी को कहीं से ये इनपुट मिला था कि छत्तीसगढ़ में महादेव ऐप के जो प्रमोटर्स हैं, दुबई से हवाला के जरिए पैसे ले आ रहे हैं चुनाव में इस्तेमाल करने के।
प्रदेश में चुनावी सियासत के बीच में ईडी के प्रेस रिलीज ने कल एक भूकंप ला दिया है। उसमें मुख्यमंत्री को पैसा देने की चर्चा के बाद से छत्तीसगढ़ में सियासत गर्म हो गया है और आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है। इस पर हम बात करने के लिए हमारे साथ एक वरिष्ठ पत्रकार हैं अनिल जी, आइए उनसे जानते हैं। सर, कल ईडी ने प्रेस रिलीज किया और 508 करोड़ का उसमें ब्लेम लगाया कि मुख्यमंत्री को दिया गया है, इसको कैसे देखते हैं इस ठीक चुनाव से पहले इस तरह का ब्लेम?
बिल्कुल अजय जी, कल ईडी ने जो एक बयान जारी किया उसके बाद से सनसनी फैल गई है और तमाम मीडिया में इस पर कई तरह की चर्चाएं भी शुरू हो गई, पब्लिक के बीच में भी चर्चा शुरू हुई। देखिए, अभी तक का सिनेरियो तो ये है कि ईडी छत्तीसगढ़ में खुल करके काम कर रही है और ईडी ने जिस तरह से लोगों को गिरफ्तार किया, एक करप्शन का जो एक गठजोड़ है, दलाल है, राजनेता हैं, प्रशासनिक अफसर हैं, उनके गठजोड़ का खुलासा ईडी ने किया। उनमें से बहुतों को उसने जेल में डाला और उससे जो बयान निकले उन बयानों के आधार पर चार्जशीट उसने दाखिल की है, जिसके बाद एक बहुत बड़े करप्शन का खुलासा राज्य में हुआ है। अब इससे दो बातें साबित होती हैं कि ईडी को यहाँ पर कोई प्रतिबंध नहीं है, ईडी को खुल करके काम करने दिया जा रहा है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की सरकार है, कांग्रेस की सरकार है, वो चाहती तो जिस तरह उसने सीबीआई को बैन किया है वो ईडी को भी बैन कर देती, लेकिन सरकार ने ऐसा नहीं किया और उसकी विधिवत कार्रवाई ईडी की जारी है। कल जो बयान आया मुख्यमंत्री को लेकर के जो दावे ईडी ने किए हैं, सवाल यह है कि ये बयान कल ही क्यों आया? कार्रवाई तो छः महीने, आठ महीने, एक साल से ईडी कर रही है, कई लोगों से उसने पूछताछ किए थे और जैसा कि ईडी दावा कर रही है कि ये बयान पूछताछ पर आधारित है, जो दोषी, जो आरोपी पकड़ाए हैं उनसे पूछताछ पे आधारित है, तो ये आज ही जारी क्यों हुआ? ऐसे समय में कि जब प्रथम चरण के मतदान होने हैं, दूसरे चरण के मतदान होने हैं, चुनाव चल रहे हैं और जनता ये कह रही है कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बेदाग हैं, उनका चेहरा साफ है, छवि सरकार की खराब नहीं हो पाई है, तब ईडी ये दावा जिसने ईडी ने किया है, हम ईडी के उस मंशा पर सवाल खड़ा नहीं कर रहे हैं, ईडी एक नेशनल जांच एजेंसी है, खुल करके काम कर रही है, लेकिन जो सत्यता के धरातल पर बात है वो ये है कि ऐसे बयान समय की चक्की के साथ साथ पिसते चले गए, उनका कोई आधार नहीं निकला। अजय जी, आप देखिए कि अजीत जोगी की सरकार के खिलाफ कितने सारे बयान सीबीआई ने जारी किए थे, कितने आरोप लगाए थे, लेकिन समय के साथ सब धुलते चले गए, कहीं कुछ साबित नहीं हो सका। तो कल जो मुख्यमंत्री बघेल पर बयान लगाया, ऐसा लगता है कि चुनाव को देखते हुए यह बयान जारी किया गया है। हालांकि मैं अभी फिर से दोहराऊंगा कि ईडी खुलकर काम कर रही है, ईडी के ईडी की चार्जशीट गलत नहीं हो सकती है, उसका बयान भी गलत नहीं हो सकता है, लेकिन जो जो, जो, जो न्याय मांगता है वो ये है कि संविधान के आधार पर, कानून व्यवस्था के आधार पर ईडी का ये बयान कितना सही साबित होगा, ये तो 3 दिसंबर के परिणाम के बाद पता चलेगा।
जैसे कल अमित शाह सुबह आए, उनका आमन घोषणा पत्र जारी हुआ और घोषणा पत्र जारी होते के साथ उन्होंने एक बिंदु अलग से डाला है कि जो भ्रष्टाचार है उसके लिए एक अलग सेल बनाया जाएगा, शिकायत सेल और कार्रवाई को लेकर। और अमित शाह का यहाँ से जाना और ईडी का रिलीज आना कैसे देखते हैं?
केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी कल थे रायपुर में, उन्होंने चुनावी घोषणा पत्र बीजेपी का जारी किया और उसके बाद उन्होंने ये बात दोहराई है। भाजपा का जीरो टॉलरेंस करप्शन के खिलाफ कई राज्यों में काम कर रहा है, उसके आधार पर उनकी सरकारें बनी है। इसलिए यदि वो ये दावा यहाँ पर भी कर रहे हैं तो इससे किसको आपत्ति हो सकती है? जनता भी चाहती है कि जितने घोटाले हो रहे हैं उसकी जांच की जाए, जांच में अगर सही साबित हो तो उसके हिसाब से सजा भी मिले, और इससे वर्तमान सरकार भी इंकार नहीं कर रही है, तभी तो यहाँ पर जांच हो रही है ईडी की। इसलिए मुख्य अमित शाह जी ने गलत नहीं कहा, हर राजनीतिक दल को ये अधिकार है कि करप्शन के खिलाफ जीरो टॉलरेंस का इस्तेमाल करे, लेकिन होना क्या चाहिए? आप देखेंगे कि आम आदमी पार्टी इसी आधार पर सत्ता में आई थी, लेकिन आज उसके सारे मंत्री, उसके मुख्यमंत्री पर भी आरोप है, सारे मंत्री, कुछ मंत्री जेल में भी हैं, और तो करप्शन का क्या हुआ? तो जीरो टॉलरेंस आप लाइए, राजनीतिक दल दावा जरूर करते हैं, लेकिन उनकी जब सरकारें बनती हैं तब इसकी धज्जियां सबसे ज्यादा उड़ती हैं। रमन सरकार में करप्शन नहीं हुआ हम ऐसा नहीं कह सकते, बहुत सारे प्रकरण सामने आए थे, लेकिन वो समय की जांच, उस पर जांच रिपोर्ट क्या होती है, उस पर अमल कितना किया जाता है। मुझे 2000 याद आ रहा है जब अजीत जोगी की सरकार थी और यही बीजेपी श्वेत पत्र लेकर के आई थी करप्शन के खिलाफ, लेकिन 15 साल की सरकार में रमन सरकार ने किसी भ्रष्टाचार पर, किसी भ्रष्टाचार के आरोपी पर कोई कार्रवाई नहीं की।
और ना ही ये पाँच साल में भूपेश बघेल आई तो इस पंद्रह साल के कोई भ्रष्टाचार की जांच हुई और ना कोई एफआईआर हुई।
बिल्कुल, ये भी आपने अच्छी बात कही है कि जब शुरू शुरू में जब कांग्रेस की सरकार बनी तो उसने दामादों पर हमले किए, उसने मेडिकल घोटाला सामने पर बात रखी, छः महीने तक खूब हल्ला हुआ, लेकिन बाद में सब कुछ ठंडा होता चला गया। तो ऐसा लगता है कि करप्शन को राजनीतिक दलों ने सिर्फ वोट पाने का, जनता के दिलों में बैठने का एक हथियार तो बनाया है, लेकिन उस पर एक दूसरे पर कार्रवाई नहीं करते हैं। सब एक दूसरे की पीठ बचाना चाहते हैं, सब सत्ता में आने के बाद एक दूसरे को बचाने की कोशिश करते हैं। जनता इस खेल को बखूबी समझती है, इसलिए आप देखिए अजय जी कि करप्शन अब सोसाइटी में कोई मुद्दा नहीं रहा।
सर, अभी कल एक ईडी के जो प्रेस नोट आए, सीधे सीधे आरोप लगा दिए 508 करोड़ भूपेश बघेल को चुनाव के लिए दिए।
देखिए, ईडी के प्रेस नोट जो है उसमें 508 करोड़ का ट्रांजैक्शन जो है वो जो परसों जो पकड़ाया था आरोपी पाँच करोड़ उनतीस लाख रुपए के साथ असीम, उसके हवाले से बताया ईडी ने, और साथ में एक लाइन और भी लिख दी है। देखिए ये, ये जो प्रेस नोट है ये काफ़ी उलझाने वाला है। इसको राजनीतिक हथियार जो भूपेश बघेल या बाकी पार्टियां कहती है, ईडी को पर आरोप लगाती है कि राजनीतिक हथियार है, तो उसमें ऐसा लगता है कि ईडी ने जल्दबाजी की। जब आपके पास जांच नहीं हुई है, आपके पास अगर सबूत है तो या तो उसको सीधा सीधा एफआईआर में लेते या नोटिस देते, समन करते, पूछताछ करते। उसमें जांच का विषय है लिखकर एक जो क्वेश्चन मार्क लगाया है उससे वो प्रेस नोट जो है संदिग्ध होता है। लेकिन ये एक बात जरूर है कि महादेव ऐप जो है जो और उसका उससे जो जो जुड़े लोग हैं वो सरकार के गले का फांस बनते नजर आ रहे हैं और इसमें जो है कांग्रेस जो है बहुत बैकफुट पे आ गई है। जो आरोप भी आज तक लगाते आए पहले से ईडी के ऊपर, तो वो अब ऐसा लगता है करके कि उससे कोई बहुत फ़ायदा मिलना नहीं है। कांग्रेस जो अपने हाथ से जो है इस ऐप के कारण अपने आप को मुसीबत में पा रही है।
बट उसमें प्रेस नोट में ये चीज़ का उल्लेख कि ये पैसे इलेक्शन में खर्च आना था, तो ये क्या मतलब विपक्ष को बहुत बड़ा मुद्दा मिल गया?
हाँ, ये तो देखिए एक, एक बात तो है, बीजेपी इस देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है कि बीजेपी जो है इस इस मुद्दे को एकदम तेज़ी से क्यों ले रही है, इतना गंभीरता से क्यों ले रही है? क्योंकि कल ही जो है बीजेपी ने घोषणा पत्र जारी किया और कांग्रेस की जितनी घोषणाएं हैं उसका काट किया। यहाँ पर बीजेपी जो है वो कांग्रेस की घोषणाओं के करीब करीब आई, लेकिन जीत के लिए उनके पास एक फैक्टर जो जरूरी था वो ऑफेंस था, तो उन्होंने इस प्रेस नोट को हथियार बनाया और सीधे आरोप जो है मढ़ दिए भूपेश बघेल पर। भूपेश बघेल चौतरफा घिर गए हैं इस मामले में। और जो अमित शाह ने घोषणा पत्र जारी करने के पहले, जो उनका संकल्प पत्र कह रहे हैं, उसके पहले जो कहा कि भूपेश बघेल कांग्रेस के एटीएम है, तो एटीएम कहना और बार बार ये कहना, बार बार बीजेपी का जब से सरकार बनी भूपेश बघेल पर आरोप लगाना कि छत्तीसगढ़ का पैसा जो है सरकार, जो केंद्र सरकार, केंद्र में कांग्रेस को जो भूपेश बघेल पंप कर रहे हैं, फीड कर रहे हैं, तो ऐसा लगता है कि बीजेपी कांग्रेस की जो फीड फीडर लाइन है, या फीड जो फीडर है ये छत्तीसगढ़ प्रदेश, इसमें अपनी सत्ता वापसी चाहती है और इसलिए वो कोई मौका नहीं चूकना चाहते और इस प्रेस नोट को वो जितना ऊपर तक ले जा सकते ले जा सकते हैं। देखिए आज जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उन्होंने खुद इस घसीट दिया मामले को, साफ साफ कहा उन्होंने महादेव के नाम को तक नहीं छोड़ रहे हैं। तो फिर इसकी गंभीरता आप समझ सकते हैं कि बीजेपी असल में इस राज्य में कांग्रेस को उखाड़ फेंकना चाहती है, चाहे by hook and crook.
But लेकिन जो कांग्रेस के बयान आ रहे हैं इसमें कह रहे हैं कि ईडी बीजेपी के, के एक अनऑथराइज एजेंसी बन के काम कर रही है, कांग्रेस ये, ये कह रही है। क्या इसका अटैकिंग जो ईडी के प्रेस नोट के बाद अटैकिंग मोड पे ही है, तो कांग्रेस का यह बयान उसको बचा पाएगी कि ये असंगठनात्मक रूप से ईडी बीजेपी के लिए काम कर रही है?
देखिए ये जो है आरोप प्रत्यारोप और इसका जो फल <laughs> प्रतिफल है वो बहुत दूर की बात है। सवाल ये है कि जांच जो है वो होनी है तब होनी है, लेकिन आरोप तो लग गया। अब आरोप आप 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 पर किसी ने कीचड़ उछाल दिया है तो आप तो आप अब आपका अब आपको कपड़े ही साफ करना है। अब आपको ये नहीं बता सकते कि आप किसके हाथ से कीचड़ आया है, तो आरोप लग गया है और आरोप लगने के बाद अब जो है कांग्रेस जो है कितना भी ऑफेंस कर ले वो डिफेंसिव मोड में ही रहेगी, उनको अपना ही बचाव करना पड़ेगा। और कायदे से देखा जाए तो एक रणनीति के तहत बीजेपी ने भूपेश बघेल को उलझा दिया, क्योंकि भूपेश बघेल के अलावा कांग्रेस का यहाँ कोई ऐसा नेता नहीं है जो सर्वमान्य है और कांग्रेस के सूत्रधार वही हैं, तो सूत्रधार को ही घेरने की जो ये दिशा में थी, क्योंकि ईडी की पहले भी रेड हो चुकी है, उनके जो ओएसडी है विनोद वर्मा, उनको भी समन किया जा चुका है, उनसे पूछताछ की जा चुकी है और फिर अभी तक दो गिरफ्तारी पुलिस की हुई है, एक एएसआई है और एक सिपाही है। तो कोई बहुत बड़ा जो है, जिसको बड़ी मछली कहते हैं, पुलिस प्रोटेक्शन अगर था ऐप को, तो कोई बड़ी मछली आज तक इनके जाल में आई नहीं। लेकिन ये नोट शीट जो है वो बहुत महत्वपूर्ण है और इसे आप पॉलिटिकल टूल कह सकते हैं और इसका इस्तेमाल बीजेपी जमकर कर रही है।
कल ईडी ने प्रेस रिलीज जारी किया, उसमें 508 करोड़ भूपेश बघेल सीधे ऐसे ही नाम एंट्री है, उसको लेकर कैसे देखते हैं अभी?
देखिए, ईडी ने जो एक प्रेस नोट कल जारी किया उसमें 508 करोड़ रुपए मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को देने की बात कही जा रही है और कांग्रेस भी उस पर पलटवार कर रही है कि ऐसे समय में किया जा रहा है जब चुनाव के समय में। अगर आप इसका आ, सही ढंग से अध्ययन करें तो छत्तीसगढ़ में ये घटनाक्रम पिछले मेरे ख्याल से एक साल के आसपास से चल रहा है। सबसे पहले महादेव ऐप पर कार्रवाई भूपेश बघेल की सरकार ने ही करना शुरू किया है। उसके बाद ये मामला ईडी के पास गया। छत्तीसगढ़ सर की पुलिस ने जो एफआईआर की थी उस आधार पे ईडी ने उसमें जांच शुरू की। जांच में बहुत सारे मामले आए, बीच में एक एफआईआर पहले हुई। जो ताजा घटनाक्रम है वो है दो नवंबर का। दो नवंबर का वो प्रकरण इसलिए आया कि ईडी को कहीं से ये इनपुट मिला था कि छत्तीसगढ़ में महादेव ऐप के जो प्रमोटर्स हैं दुबई से हवाला के जरिए पैसे ले आ रहे हैं चुनाव में इस्तेमाल करने के लिए। तो एक सवाल तो ये कि जो सवाल उठ रहा है कि ऐसे समय में क्यों किया, तो चुनाव के समय में ही ये गड़बड़ियां होती हैं और ऐसी एजेंसी चुनाव के समय में ही सक्रिय होती हैं। तो अभी का वक्त था तो अभी कार्रवाई की गई। तो ईडी ने क्या किया कि जब उसने छानबीन शुरू की तो उसको एक आदमी मिला जिसका असीम दास करके नाम बताया जा रहा है। उसके पास से पांच करोड़ उनतालीस लाख रुपए कैश बरामद हुए और जिस कार में लेकर के जा रहे थे वो लोग, वो कार भी बरामद हुई और एक होटल में ये लोग अपना अड्डा बनाए हुए थे, उस होटल से बरामद हुई। उसके बाद जब असीम दास गिरफ्तार हुआ ईडी के जो प्रेस नोट में बताया गया है उसके अनुसार, तो ये बताया गया कि जब असीम दास गिरफ्तार हुआ उससे जो बातचीत की गई, उसके फोन कॉल्स के डिटेल निकाले गए और फोन के तहकीकात की गई, तो उसमें शुभम सोनी नाम के आदमी का मेल आया हुआ है और वो शुभम सोनी ईडी का जो है टारगेटेड आदमी है, ईडी उसकी तलाश कर रही है। वो, वो महादेव ऐप का एक बड़ा आदमी है जो दुबई में संभवतः रह रहा है। तो इस आधार पर ईडी ने ये बताया है और ईडी से शायद असीम दास ने अपने बयान में भी ये बात बताई कि 508 करोड़ रुपए सीएम बघेल जी के चुनावी अभियान के लिए दिया गया है।
इस पे सीएम ने कहा कि एक छोटा सा आदमी से आप मार पीट करके नाम उगलवा लो, उसका नाम आ जाए, उतने में आप नोट शीट में नाम डाल दो, तो ये बदनाम करने की साजिश है उनका कहना है।
देखिए, उनका भी कहना लाजमी है, अब कोई भी आदमी होगा तो वो कहेगा ही, लेकिन बड़ा सवाल ये है कि महादेव ऐप का जो प्रकरण है वो भूपेश बघेल सरकार ने ही पहले उस पर कार्रवाई शुरू की, उसके बाद ईडी ने कार्रवाई शुरू किया है। तो सीधे ये आ, कहना चुनाव का समय है तो दोनों पार्टियां इसका इस्तेमाल कर सकती हैं, नो डाउट, लेकिन सही तो यह है कि इसमें कुछ न कुछ है।
भाई अब वो पैसा लेके आया, पैसा वो किसी को देता तो एक आप कह सकते हैं कि एक आरक्षक का नाम इसमें आया, एक असीम दास जो कि पूर्व में ड्राइवर रह चुका है, एक अदना कर, सा कर्मचारी है, वो बोल रहा है कि मैं सीधे भूपेश बघेल को देने आता, तो क्या डायरेक्ट भूपेश बघेल को पैसा देता है ऐसा लगता है? कोई भी चैनल होगा एक, कहीं पे भी इस तरह की हवाला के पैसे होते हैं तो वो सीधे डायरेक्ट वो हाई अथॉरिटी का नाम नहीं लेता, कहीं ना कहीं पे एक मीडिएटर होगा उसको देता।
नहीं तो उसने ऐसा कुछ नहीं कहा है। अब ईडी ने भी अपनी प्रेस नोट में ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। ईडी का प्रेस नोट मैं पढ़ा हूँ, ईडी ने यह कहा कि जैसे कोई भी आदमी होगा, बट नेचुरल भूपेश बघेल के यहाँ तो एक <coughs> या किसी के भी यहाँ चपरासी भी <coughs> कोई काम करता है, पहुंचा सकता है, तो आप ये कहिए कि चपरासी भूपेश बघेल का नाम कैसे ले सकता है, या कोई भी आदमी ड्राइवर कैसे ले सकता है। वो आदमी एक सामान्य सा व्यक्ति जरूर है, लेकिन काम वो बड़े कर रहा है, उसका नाम है।
जैसे कि एक जैसे कि एएसआई चंद्रभूषण ने वो एक डायरी में इतने लोगों का नाम लिख रखा, तो ये कह ये कह सकते हैं हम
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं। वो आदमी देखने में छोटा, उसका नाम बड़ा नहीं है, लेकिन काम वो बड़ा कर रहा है।
इम्पैक्ट भाजपा को।
अब बीजेपी को, बीजेपी तो महादेव ऐप को और घोटाले से जोड़ करके अपना चुनावी कैंपेन चला रही, तो हो सकता है उसको लाभ के नज़रिए से वो देख रही है, लेकिन ये हम बीजेपी कांग्रेस को इससे नहीं जोड़ते हैं। ये दूसरा पहलू है कि अगर चुनाव में इस तरह से अवैध ढंग से पैसे इस्तेमाल किए जा रहे हैं तो चुनाव की जो पवित्रता है वो लोकतंत्र की पवित्रता कहीं ना कहीं प्रभावित जरूर होगी।
सर, कल एक घटनाक्रम हुई, ईडी के प्रेस रिलीज जारी हुआ, ये चुनाव के बीच फंडिंग को लेकर जो नाम आई उसमें भूपेश बघेल का नाम आ गया कि चीफ मिनिस्टर को 508 करोड़ दिए गए। इलेक्शन से पहले ये ईडी का प्रेस नोट को कैसे देखते हैं आप?
देखिए क्या है कि ईडी का जो प्रेस नोट आया और एक है ना जागरूक पाठक हैं हम लोग, है ना, मीडिया के साथ साथ जुड़े रहने के साथ साथ हम लोग जागरूक पाठक हैं, तो हमको क्या है कि बहुत सारी चीज़ों पे मतलब है ना बहुत सोच कर किसी नतीजे पे पहुंचना चाहिए दिमागी रूप से। कि देखिए क्या है कि वहाँ पे जो है पता लगा कि वहाँ पे एक कार आई और कार से जो है वहाँ पे मतलब करोड़ों रुपए निकल गए। फिर वो उसकी फ़ोटो भी जारी हुई है कि कार की जो डिक्की पे कुछ नोट बिछे हुए हैं और वो भी एक ड्राइवर फिर होटल के नीचे। तो मतलब ऐसा इतना तगड़ा सूत्र कैसे हो जाता है कि ये सब चीज़ें इतनी आसानी से पता लग जाती है और इतनी आसानी से हो जाता है। फिर देखिए छत्तीसगढ़ में चुनाव है ये सबको पता है, कोई भी इतना बड़ा जोखिम का काम जो है लेकर नहीं चल सकता कि यहाँ करोड़ों रुपए कार में लेके चले और एक होटल के नीचे रुक भी जाए, वहाँ पे खड़े भी हो जाए, और अगर कहीं उस जगह में केवल रहे तो ड्राइवर रहे और कोई जिम्मेदार व्यक्ति ना रहे। तो ऐसे बहुत सारे सवाल उठते हैं मन में। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि ईडी गलत है, मैं ये नहीं बोलूँगा कि कोई राजनीतिक जो दल कोई दोषी है या कोई नेता दोषी है, लेकिन हमको क्या है कि बहुत सारे पहलुओं पर पहले विचार करना चाहिए कि मतलब क्या कहाँ तक चीज़ें शुरू हुई होगी और कहाँ तक जा सकती है।
जैसे ये बात तो सीएम ने भी कही कि एक कोई भी कर्मचारी आता है और ये बता देता है आप मारपीट के उससे नाम ले लो कि तो ये तो बहुत आसान काम है, कल तो पीएम का भी नाम ही आ सकते हो किसी से दबाव में।
देखिए, उन्होंने मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी ने कहा कि कोई अनजान से आदमी का आरोप, ये बात बड़ी महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि देखिए क्या है कि आरोप कौन लगा रहा है और किस कद के व्यक्ति पर लगा रहा है, ये बहुत देखने की बात होती है। और ये अगर कोई बहुत बड़ा, अगर कहीं कोई जो बड़े कद का चाहे पॉलिटिशियन हो, कोई राजनेता हो या उद्योगपति सामने आता तो एक वो विचारणीय पहलू हो सकता था। लेकिन ये जो नाम है तो उसको तो यहाँ पे कोई जनता भी नहीं जानती। कभी कहीं जिस जगह पे हाँ जो व्यक्ति रहता होगा उसके आसपास के लोग जानते होंगे तो एक अलग बात है, लेकिन हम और आप तो अनजान हैं।
टी एस सिंह ने भी कहा कि एक्सपेक्टेड था ये तो, वो पहले से बोल रहे थे कि अनुमान था ऐसा हो सकता है चुनाव में।
देखिए, तो मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी तो शुरू से कहते रहे हैं कि ईडी जो है वो चुनाव करा कर जाएगी। देखिए क्या है कि वो मैं मुख्यमंत्री जी का अपना पक्ष है जो वो कहते रहे कि ईडी चुनाव करके करा के जाएगी। सत्य यह है कि जो है, मैंने कहा कि हम लोग एक जागरूक पाठक भी हैं और एक मीडिया से जुड़े होने के साथ साथ तो सत्य यह है कि अभी ईडी काम कर रही है, इस जगह पे छत्तीसगढ़ पे फोकस्ड है और पूरे देश में सबसे ज़्यादा फोकस्ड छत्तीसगढ़ में है, ये बात साफ नज़र आ रही है। और ये भी सत्य है कि अभी जो चुनाव में जो विभिन्न मुद्दों हैं, मुद्दे जो चल रहे हैं, उसमें ईडी का मुद्दा भी बड़ा महत्वपूर्ण है।
और पाँच सौ करोड़ आठ करोड़ आ जाना और उसमें एक प्रेस नोट में सीएम भूपेश बघेल छत्तीसगढ़ और ये पैसे इलेक्शन में खर्च करने के लिए इसका सीधा उल्लेख कर देना।
देखिए, मैं यही कहूँगा कि आरोप लगाने वाले का कद क्या है और किस कद के व्यक्ति पर आरोप लगा रहे हैं। देखिए क्या है कि ये सब जो चीज़ें होती है, कभी भी जब मतलब एक छोटा सा अगर कहीं गांजे गांजे का जो है आ, पूरा वो जो पकड़ा जाता है, गांजे बड़ा या ये कह लें कि बड़े स्तर में गांजे की तस्करी हो रही है तो हो रहा है, या सोना चांदी अगर कहीं पकड़ा गया तो हो रहा है, या कोई किसी अपराध का बहुत बड़ा अपराधी पकड़ा तो वो एक घटनाक्रम है। तो क्या है कि जब भी ऐसा कोई होता है तो उसकी जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहाँ हुआ, कैसे हुआ, किस तरीके से मतलब घेरेबंदी की गई, इसकी विस्तार से जानकारी दी जाती है। चूँकि हम लोग जर्नलिस्ट हैं तो इस चीज़ को जो है आ, हम बहुत अच्छी तरीके से समझते हैं। तो मतलब ये कि आया ईडी की एक लाइन आई है, लेकिन मैं पहले भी कहा और अब भी मैं यही कह रहा हूँ कि विस्तृत कहानी तो आपको और मेरे को पता नहीं है ना। तो जब आपको और मेरे को इसमें कोई विस्तृत कहानी पता नहीं है तो आप कैसे किसी निष्कर्ष पे पहुंच जाएंगे और मैं कैसे निष्कर्ष पे पहुंच जाऊंगा कि कौन सही है और कौन गलत है।